तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे क्या पूछा गया है। A driver decreases the speed of a car from 25 meter per second to 10 meter per second in 5 second. Find the acceleration of the car. तो यहाँ पे कार की जो स्पीड है वो यहाँ पे डिक्रीज हुई है, तो जो एक्सेलरेशन होगा वो हमारे यहाँ पे क्या आएगा, नेगेटिव में आएगा, या बोल सकते हैं वो रिटार्डेशन होगा। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, जो हमारी स्पीड ऑफ कार थी वो पहले 25 मीटर पर सेकंड थी, उसके बाद यहाँ पे जो स्पीड ऑफ कार है वो यहाँ पे क्या हो गई, 10 मीटर पर सेकंड हो गई इन 5 सेकंड। तो 5 सेकंड में ये जो कार की स्पीड थी वो यहाँ पे 15 मीटर पर सेकंड क्या हो गई, कम हो गई है। हमें यहाँ पे निकालना क्या है, हमें यहाँ पे एक्सेलरेशन निकालना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे गिवन वैल्यू लिख लेता हूँ, तो करते हैं इसको यहाँ पे सॉल्व। तो सबसे पहले जो इसकी इनिशियल वेलोसिटी थी, इनिशियल वेलोसिटी मतलब यहाँ पे क्या होता है, जो स्टार्टिंग में होती है उसको हम यहाँ पे इनिशियल बोलते हैं, तो वो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ इनिशियल वेलोसिटी। इनिशियल वेलोसिटी को हम यहाँ पे यू से डिनोट करते हैं, किससे, यू से। तो यू हमारे यहाँ पे क्या होगा, 25 मीटर पर सेकंड, जो कि हमारे स्टार्टिंग में था। और जो फाइनल वेलोसिटी होती है इसको हम यहाँ पे वी से डिनोट करते हैं, किससे डिनोट करते हैं हम यहाँ पे, वी से। वी हमारे यहाँ पे क्या होगा, 10 मीटर पर सेकंड। टाइम हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, 5 सेकंड का दे रखा है। और जो यहाँ पे एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ final velocity, final velocity minus यहाँ पे क्या होगा, initial velocity, initial velocity upon हमारे यहाँ पे क्या होगा, टाइम टेकन होगा, यहाँ पे टाइम लिख सकता हूँ, ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, टाइम होगा। और ए से हमारे यहाँ पे क्या है, एक्सेलरेशन है, तो acceleration equal to v minus u upon t. तो v हमारे यहाँ पे क्या है, 10 रखा है, माइनस you हमारा कितना हो जाएगा, 25 अपॉन टाइम कितना लगा था, 5 सेकंड का। इसको यहाँ पे करते हैं सॉल्व, तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस का 15 अपॉन 5 डिवाइड करने पे यहाँ पे कितना आ जाएगा, माइनस का 3 आ जाएगा। इसका मतलब जो यहाँ पे एक्सेलरेशन है वो हमारे यहाँ पे क्या है, माइनस का 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, जो कि यहाँ पे इसकी यूनिट होती है एक्सेलरेशन की, या बोल सकते हैं ये हमारा यहाँ पे क्या कर रहा है, रिटार्डेशन होगा, क्योंकि जो एक्सेलरेशन है वो हमारे यहाँ पे नेगेटिव में आ रहा है। तो होप आपको ये वाला आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।